अगर प्रैक्टिकली हम देखने चाहे तो सच में बात परफॉर्म करता है। फॉर Time Period किसके लिए? अपना Simple Pendulum के लिए। अगर प्रैक्टिकली हम देखने चाहे तो सच में बात परफॉर्म करता है। इस वीडियो के अंदर गाइस टोटल दो टॉपिक हम कवर करने वाले हैं, Simple Pendulum एंड दूसरा Time Period. अब Simple Pendulum वैसे आप लोगों ने सुना होगा, बट इस वीडियो के अंदर जो चीजें हम कवर करने वाले हैं वो ये कवर करने वाले हैं, क्या सच में simple pendulum simpleharmonicmotion perform करता है कि नहीं करता है। अगर प्रैक्टिकली हम देखने चाहे तो सच में बात परफॉर्म करता है, क्योंकि देखो एक बार अगर आप एक्सट्रीम पोजीशन पे लेके जाओ तो फिर वो मीन पोजीशन पे आता है, फिर से एक्सट्रीम, देन फिर से मीन पोजीशन, तो ऐसा जो मोशन होता है वो मोशन क्या होता है, simpleharmonicmotion ही होता है। बट साइंस क्या माँगता है, प्रूफ माँगता है, तो हम उसको प्रूफ करके देंगे, टेंशन नहीं। तो ध्यान दो इधर, सबसे पहले मैं ये थोड़े ये जो आपको फिगर दिया हुआ है इसके बारे में थोड़ी चीजें बता दूँ कि ये हमारा स्ट्रिंग दिया हुआ है, ओके। ये स्ट्रिंग के साथ जो बॉब अटैच है उसका मास mg है, ओके। तो स्ट्रिंग के अंदर जो टेंशन है, स्ट्रिंग के अंदर क्या है, टेंशन है। अब गाइस ये mg को, ये mg को दो कंपोनेंट में डिवाइड किया हुआ है, एक ये, एक है हमारा mg cos theta, mg cos theta और ये एक है हमारा mg sin theta। तो mg cos theta किसको बैलेंस कर रहा है, tension in the string, and mg sin theta क्या दे रहा है, नेसेसरी सेंट्रीपिटल फोर्स, मतलब फोर्स दे रहा है। mg sin theta क्या दे रहा है, फोर्स दे रहा है, और mg cos theta क्या दे रहा है, mg cos theta किसको बैलेंस कर रहा है, टेंशन इन द स्ट्रिंग को बैलेंस कर रहा है। तो mg को दो कंपोनेंट में रिजॉल्व किया है, एक है mg cos theta और mg sin theta। अब गाइस दूसरी बात, चलो पहले यहां हम लिख देते हैं। अब हम आ, ये, ये क्लीन हो गया, और ये हमारा जो L दिया हुआ है ये लेंथ ऑफ अ स्ट्रिंग है। तो चलो सबसे पहली बात तो आप सभी को अभी मैंने बताया T, T अपना क्या था, टेंशन इन स्ट्रिंग, कौन बैलेंस कर रहा था, mg cos theta, clear. इसके बाद गाइस फोर्स, फोर्स कौन दे रहा था, फोर्स दे रहा था हमारा mg sin theta minus, और माइनस क्यों लगा है गाइस, देखो मैंने पहले ही बताया था कि जो फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट है, अगर मैं फोर्स इधर लगा रहा हूं तो बॉडी इधर डिस्प्लेस हो रही है, तो फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट एक दूसरे का अपोजिट डायरेक्शन में हो रहा है, इसलिए यहां मैंने क्या लिया, माइनस लिया है। अब गाइस अब ये थीटा की वैल्यू ध्यान दो पहले, यहां sine theta nearly equal to theta, क्योंकि थीटा बहुत ज्यादा छोटा है, ये जो एंगल है बहुत ज्यादा छोटा है, इसलिए साइन थीटा की जगह हम क्या लेंगे, ओनली थीटा लेंगे। तो ये हो जाएगा F equal to minus M G theta. But guys ये जो हमारा एंगुलर डिस्प्लेसमेंट है, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट आप सभी को theta equal to arc upon radius, ये हमने इलेवेंथ में पढ़ा है, आर्क अपॉन रेडियस, और रेडियस ये क्या होगा, ये, ये पूरा एक तरह से सर्कल कंसीडर किया जाता है, ओके, पूरा सर्कल कंसीडर किया जाता है, उसी तरह से ये आर्क हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा, रेडियस हो जाएगा। तो theta equal to arc upon radius, तो आर्क अपने के लिए क्या हो गया, एक्स, ओके, एक्स की वैल्यू, एंड जो आर्क अपॉन रेडियस, रेडियस क्या हो गया, ये एल, ओके, तो इसको दे दो इक्वेशन नंबर वन और इसको दे दो इक्वेशन नंबर टू। क्लियर? इसको इक्वेशन नंबर वन, इसको इक्वेशन नंबर टू। अब क्या करो, पुट कर दो। अब मैं थोड़ा इसको क्लीन कर दूं, क्लीन करके इसको छोटा कर दूं, क्योंकि डेरिवेशन आपका एक ही जगह पे रहेगा तो आपको ज्यादा अच्छे समझ में आएगा। चलो भाई छोटे हो जाओ, हो गए हो गए हो गया हो गया। चलो अब गाइस देखो, अब क्या करूंगा, इसके जगह पुट करता हूं F equal to M G, theta के जगह पे क्या आ जाएगा, थीटा के जगह पे एक्स अपॉन एल। क्लियर? अब देखो हम थोड़ा इसको अंडरलाइन कर देते हैं, पहले मैं फिर से यहाँ एक बार लिख देता हूं F equal to minus M G X upon L, but here ध्यान देना एकदम अच्छे से, M G L R constant, सही बात है ना। M mass of the bob, थोड़ी ट्रेडमिल पे दौड़ रहा है कि जो पतला हो जाएगा तो मास सेम ही रहेगा। दैन इसका length of the string, length of the string भी क्या रहेगा, सेम ही रहेगा। एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी तो आप सभी को पता है कांस्टेंट ही है, तो बस चेंज क्या हो सकता है हमारा, ये जो हमें एक्स की वैल्यू दी है वो क्या हो सकता है, चेंज हो सकता है, मतलब जो डिस्प्लेसमेंट है वो चेंज हो सकता है, बाकी कोई चीजें चेंज नहीं होगी। तो मतलब ये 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 तीनों कांस्टेंट है। जब भी कांस्टेंट और इक्वल के साइन हम हटाते हैं मेरे दोस्त, तो क्या लगता है, प्रोपोर्शनल का साइन, तो प्रोपोर्शनल का साइन लगा और यहां बचा माइनस एक्स। और मेरे ख्याल से ये कहीं देखा देखा सा लग रहा है भाई, ये किसकी पहचान है, ये हमारा simpleharmonicmotion की पहचान जो मैंने आपको फर्स्ट लेक्चर में बताया था। तो भाई इससे हमें पता चल गया कि simple pendulum, simple pendulum भी क्या परफॉर्म करता है, simpleharmonicmotion परफॉर्म करता है। क्लियर? तो एक बार स्क्रीनशॉट ले लो फटाक से। गलती से पता है नंबर दिख गया था अभी WhatsApp का, तो भाई वो नंबर दिखने का मुझे प्रॉब्लम नहीं है, बट बाद में इतना ज्यादा लोगों को प्रॉब्लम हो जाता है, इसका इसका नंबर दिखा है ना, वो बेचारे भी पुराने घायल हो जाते हैं, इतने कॉल आना स्टार्ट हो जाता है, इसलिए फिर मैंने फिर से स्टार्ट किया। Time period, चलो Time period, Time period का सबसे सिंपल सा फॉर्मूला गाइस आपको ये पता होगा, ये वाला देखो, T equal to two pi upon omega. Okay clear? But guys omega का भी एक फॉर्मूला आपको पता है, omega square equal to K by M, omega equal to under root K by M था ना, तो मैंने omega square equal to K by M, ये भी आपको पता है। इसको दे दो equation number one, to equation number one. अभी थोड़े देर में सब चीजें समझ में आ जाएगी। हम थोड़ा इसको अंडरलाइन कर दे। हाँ।
हो गया। अब guys omega square square equal to K by M. अब गाइस अपने को एक फॉर्मूला पता है, शायद से पता है, F equal to minus K of X, ये पता है, पता है। बट गाइस फोर्स का भी एक फॉर्मूला पता था, मास इंटू एक्सेलरेशन, होता है कि नहीं होता है? होता है ना। तो mass into acceleration equal to minus K of X. अब गाइस एक चीज और, एक चीज और मुझे बताना है, इसको हम ना ये जो माइनस दिया, ये जो माइनस जो अपना सिंपल हार्मोनिक मोशन का जो फॉर्मूला था, इसको ओनली मैग्नीट्यूड में लेंगे। मैग्नीट्यूड मतलब ये जो साइन माइनस दिखाता है वो डायरेक्शन दिखाता है कि फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट दोनों एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में होता है। तो बस अब इसको मैग्नीट्यूड में लेंगे, इन मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड मतलब माइनस हम नहीं लेंगे। तो F equal to K of X, clear. अब गाइस फोर्स इक्वल टू क्या होता है? फोर्स इक्वल टू होता है मास इंटू एक्सेलरेशन, हो गया। अब गाइस ये हमें k की वैल्यू चाहिए थी, क्योंकि हम ये दे दो इक्वेशन नंबर टू, हमें ये k की वैल्यू चाहिए थी, तो इसलिए x को यहां रिप्लेस करना पड़ेगा, mass acceleration upon x equal to k, equation number third. अब मेरे दोस्त ये थर्ड वाला मैं किसे पुट करूंगा? सेकंड के अंदर। तो चलो पुट करते हैं, ओमेगा स्क्वायर इक्वल के, के की वैल्यू क्या है ये देखो, M A upon upon X, ये के की वैल्यू हमने पुट कर दी, के की वैल्यू पुट कर दी। अब नीचे क्या एम, तो भाई ये एम एम क्या हो गया कैंसल, क्या बचा omega square equal to A by X, यही बचा। अब स्क्वायर इक्वल के उस साइड लेके जाओ, क्या हो जाएगा square root of A by X. अब देखो ओमेगा की वैल्यू मिल गई है, इक्वेशन नंबर ये हो गया third, equation number fourth, omega की वैल्यू मिल गई। इस ओमेगा को हम टाइम पीरियड में पुट कर देंगे, क्योंकि भाई अपने को फाइंड क्या करना है, अपने को टाइम पीरियड फाइंड करना है, अपने को क्या फाइंड करना है, टाइम पीरियड, क्लियर। तो ध्यान दो अच्छे से, तो हम यहां पुट करेंगे, put fourth in first, first में तो t equal to two pi upon omega, और ओमेगा की वैल्यू क्या थी देखो ओमेगा डिवाइड में, इसीलिए जब मैं इसको भी लिखूंगा तो ये भी उल्टा हो जाएगा क्योंकि नीचे है ना। चलो मैं यहां इसे लिख ही देता हूं, ये देखो ओमेगा की वैल्यू क्या है ए बाय एक्स, बट अगर मुझे इसको मल्टीप्लाई में लिखना है तो ये उल्टा हो जाएगा, ये ऐसा हो जाएगा t equal to two pi, जो नीचे था वो ऊपर हो जाएगा, जो ऊपर है वो नीचे हो जाएगा, x upon A. Clear, doubt clear, clear हो गया सब कुछ। अब t निकल गया, t equal to pi under root x by A. यहां तो कोई भी डाउट होगा मेरे ख्याल से नहीं होगा। बट गाइस एक चीज हमने पढ़ा है, बहुत पहले पढ़ा हुआ है, बहुत पहले नहीं अब भी जस्ट पढ़ा है, चलो मैं यहां लिख ही देता हूं। एफ इक्वल टू, ये देखो ये वाला।
F इक्वल टू, हाँ, F equal to minus M G X upon L, ये पढ़ा है, चलो यहां कर देते हैं, minus M G X upon L. But guys हम डायरेक्शन की बात नहीं लेंगे, हम मैग्नीट्यूड में लेंगे, तो ये साइन हटा देंगे, तो ये हो जाएगा F equal to M G X by L. Clear? But guys force का फॉर्मूला अपने को एक पता है, एक वाला formula, mass into acceleration, M G X by L. दोनों साइड से मास मास क्या हो गया, कैंसल, ये क्या बचा। अभी देखो ये क्यों कर रहे हो सर, अभी समझ में आ जाएगा, A equal to G X by L. अब देखो ध्यान से देखना, ये जो x है, ये जो x है मल्टीप्लाई में है, इक्वल के साइड आएगा तो डिवाइड हो जाएगा, ये हो जाएगा a upon x which is equal to G upon L. A upon x कहीं दिखाई दे रहा है क्या, कहीं दिख रहा है क्या? Equation number fourth, equation number fifth, कहीं दिख रहा है क्या? ए अपॉन एक्स दिख रहा है ना, पर सर इधर एक्स अपॉन ए दिख रहा है, एक्स अपॉन ए, तो भाई ठीक है ना, यहाँ ए अपॉन एक्स है, अपने को क्या चाहिए, एक्स अपॉन ए चाहिए, तो बस इसको भी उल्टा कर दो। वहां हम क्या लिखेंगे, वहां जी अपॉन एल नहीं लिखेंगे, क्या लिखेंगे, एल अपॉन जी, क्योंकि अपने को क्या चाहिए, ए अपॉन एक्स चाहिए ना, ए अपॉन एक्स चाहिए, तो यहाँ एक्स अपॉन ए था, तो इसका हम हमें क्या करना पड़ेगा, वहां वैल्यू लिखते समय उल्टा, तो वहां अपने को क्या है, एक्स अपॉन ए है, एक्स अपॉन ए है, तो हम भी क्या लिखेंगे, एल अपॉन जी, तो हम पुट करेंगे six, put six in first, तो t equal to two pi under root x upon a है भाई, एक्स अपॉन ए है, तो ये भी उल्टा हो जाएगा L upon G, L upon G, और ये हो गया हमारा, this is expression for time period, किसके लिए, अपना Simple Pendulum के लिए। अब अगर कोई आपसे पूछे कि मेरे दोस्त फ्रीक्वेंसी का बताओ, तो फ्रीक्वेंसी बताओ कितना होता है, तो दोस्त पहले इसका एक स्क्रीनशॉट ले लो, पहले फटाक से एक स्क्रीनशॉट ले लो, ले लिया दोस्त को फटाक से बोल देना, क्या बोलना पता है, अरे मेरे दोस्त बस इसको जो फ्रीक्वेंसी होता है ना वो Time Period का रेसिप्रोकल होता है, उल्टा। तो Time Period का फॉर्मूला क्या है, बस इसे उल्टा कर दो, टू और टू पाई के जगह वन अपॉइंट टू पाई कर दो, और जो एल अपॉन जी था उसको जी अपॉन एल कर दो, हो गया किसका, फ्रीक्वेंसी का भी। तो भाई इसके अंदर टोटल हमने तीन एक्सप्रेशन देख लिए, ये तो कुछ भी नहीं था पर आता है एग्जाम में। पहला हमने देखा कि जो Simple Pendulum है वो simpleharmonicmotion परफॉर्म करता है कि नहीं परफॉर्म करता है, वो हमने प्रूफ करके दिया। फिर हमने दूसरा जो देखा, दूसरा हमने ये देखा कि Time Period, तो Time Period हमने फाइंड किया और Time Period हमने मिला, तो मैंने बोला चलो यार इसी के साथ हम फ्रीक्वेंसी भी आपको बता देते हैं, तो हमने फ्रीक्वेंसी भी बता दिया। तो यहाँ भाई दोनों टॉपिक कंप्लीट हुआ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys, जय हिंद दोस्तों।